नमस्कार दोस्तों, आज के एक और वीडियो में आपका स्वागत है आपका अपना चैनल Advice Express में। दोस्तों, भारत पे की तरफ से सभी को वीज़ा कार्ड दिया जा रहा है। तो वीज़ा कार्ड के लिए आप अप्लाई किस तरीक़ा से करेंगे, इसके अलावा वीज़ा कार्ड लेने पर क्या-क्या बेनिफिट है, चलिए डिटेल में जान लेते हैं। दोस्तों, आप भारत पे ऐप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर में ही आपको लिखा हुआ है कार्ड, आप कार्ड पर क्लिक कर सकते हैं। यदि आपको यहाँ पर शो नहीं करता है तब आप यहाँ पर देखिए नीचे में लिखा हुआ है बैंकिंग, आप बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कार्ड्स, आप कार्ड्स पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए कार्ड शो कर दिया है, देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आपको एक लाख रुपए का यहाँ पर क्रेडिट लिमिट मिलेगा। इसके अलावा यह कार्ड जो आपको दिया जाएगा यह वीज़ा का कार्ड होगा और यह एस बी एम बैंक से पार्टनरशिप किया हुआ है। इसके अलावा जो कार्ड आपको मिलेगा उसके ऊपर में भारत पे मर्चेंट लिखा हुआ रहेगा और यह चीप लेवल कार्ड होगा। यहाँ पर देखिए कहा गया है फ्री क्रेडिट थर्टी डेज, यानी कि आपको तीस दिन का यहाँ पर क्रेडिट लिमिट मिलेगा। यानी कि तीस दिन के अंदर यदि आप इस कार्ड के माध्यम से कोई भी पेमेंट करते हैं और उसका बिल पेमेंट कर देते हैं तो आपको कोई भी इंटरेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा गया है यूज भारत पे बैलेंस, यानी कि भारत पे बैलेंस को आप लोग यूज कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पर नीचे में गेट वन परसेंट कैशबैक, आपको यहाँ पर कोई भी आप इस कार्ड के माध्यम से पेमेंट करते हैं तो आपको एक परसेंट का कैशबैक भी दिया जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे में लिखा गया है easy debit oblique credit switch, यानी कि यह डेबिट कार्ड साथ ही क्रेडिट कार्ड है। आप इसके माध्यम से डेबिट कार्ड का तरह यूज कर सकते हैं और क्रेडिट कार्ड की तरह भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर देखिए आप लोग पढ़ सकते हैं what is BharatPe card. चलिए अब इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है नीचे में ऑर्डर नो, आप ऑर्डर नो पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप अपना पैन नंबर फिलअप करेंगे और नीचे में आप अपना पिन कोड फिलअप करेंगे, जो भी आपका एरिया का पिन कोड है। चलिए हम फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद आप चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है you are eligible for BharatPe card, आप गेट कार्ड नाउ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका एड्रेस आ जाएगा, जो भी आपका एड्रेस होगा, जो भी आपने भारत पे ऐप में एड्रेस को फिलअप किया होगा, जो भी शॉप का नाम फिलअप किया होगा यहाँ पे आ जाता है। चलिए इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है बिजनेस डिटेल्स, तो जो भी आपका बिजनेस का नाम है यहाँ पर वह शो करता है, जो भी आपने पहले से फिलअप करके रखा है। यदि आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना बिजनेस का नाम चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पर कुछ भी फिलअप कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर है बिजनेस कैटेगरी, तो जो भी कैटेगरी आपका है यहाँ पर वह शो करता है। यदि आप कैटेगरी को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नीचे में है बिजनेस सब कैटेगरी, तो आप यहाँ पर क्लिक करके बिजनेस सब कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए प्लीज़ वेट कर रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका डिटेल आ जाएगा। यहाँ पर नाम, इसके अलावा नीचे में जो भी बैंक अकाउंट को आप भारत पे के साथ लिंक करके रखे होंगे, यहाँ पर नाम, इसके अलावा अकाउंट नंबर शो करता है। इसके बाद नीचे में है ऐड पैन डिटेल्स, तो आप यहाँ पर ऐड पैन पर क्लिक करके अपना पैन कार्ड का डिटेल फिलअप करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से सबमिट पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अपलोड पैन पर क्लिक करके अपना पैन कार्ड का इमेज को, पैन कार्ड के फ़ोटो को अपलोड करेंगे। चलिए हम अपलोड कर लेते हैं। आप यहाँ पर टेक पिक्चर पर क्लिक करके पैन कार्ड का पिक्चर यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। आप दोस्तों यहाँ पर देखिए आ गया पैन डिटेल्स और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ वेरीफाइड, यानी कि हमारा यहाँ पर पैन कार्ड वेरीफाई हो चुका है और जो भी आपका पैन कार्ड का डिटेल होगा यहाँ पर वह शो करता है। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है आधार डिटेल्स, तो आप यहाँ पर आधार कार्ड का डिटेल फिलअप करेंगे। आप ऐड आधार पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आधार कार्ड का डिटेल फिलअप कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है कि आधार नंबर के साथ मोबाइल नंबर का लिंक होना ज़रूरी है, क्योंकि आधार नंबर के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आता है और ओटीपी के माध्यम से ही यहाँ पर आधार वेरीफाई किया जाता है। तो आप यहाँ पर ऐड आधार पे क्लिक करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद जो भी कैप्चा आपको नीचे में दिख रहा है इस कैप्चा को यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यदि कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आप इसको यहाँ से कैप्चा को रिफ्रेश कर सकते हैं, दूसरा कैप्चा ले सकते हैं। आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, आपके आधार नंबर के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा। आप ओटीपी फिलअप करके आधार को यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है टेक योर सेल्फी, तो आप यहाँ पर टेक सेल्फी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना सेल्फी अपलोड कर लेना है, यानी कि अपना फोटो अपलोड कर लेना है। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपको एड्रेस फिलअप करने के लिए आ जाएगा। तो जो भी एड्रेस पर आप कार्ड लेना चाहते हैं वह एड्रेस आपको फिलअप कर लेना है और आगे का प्रोसेस आप कर लेंगे। दोस्तों हम यहाँ पर आगे का प्रोसेस आपको नहीं दिखा सकते क्योंकि मेरे पास पहले से भारत पे का कार्ड है। चलिए दिखा देते हैं कि आपको किस तरीका का भारत पे का कार्ड दिया जाता है। दोस्तों देख सकते हैं यह भारत पे का कार्ड है। पहले भारत पे के तरफ से इस तरह का कार्ड दिया जाता था जिसके ऊपर में एक्स्ट्रा इनकम कार्ड लिखा हुआ रहता था। इसके अलावा पहले भारत पे के तरफ से आपको मास्टर कार्ड दिया जाता था, लेकिन अब भारत पे की तरफ से आपको वीज़ा कार्ड मिलेगा और कार्ड के ऊपर में भारत पे लिखा हुआ रहता है। और देख सकते हैं यह कॉन्टैक्टलेस कार्ड है। इसके अलावा यह चीप लेवल कार्ड है, देख सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीका का आपको वीज़ा कार्ड दिया जाएगा।